दोस्तों, मैं आपको याद दिला दूं कि आज हफ्ते का आखिरी दिन है, वीक क्लोजर है, 200 वीक्स मूविंग एवरेज का टेस्ट है और साथ ही साथ आपके जीतने के लिए 50 यूएसडीसी जीतने का एक आखिरी मौका भी है। तो अपने कमेंट तैयार कर लीजिए और साथ ही साथ वीडियो पूरी देखिए क्योंकि सवाल बीच में कहीं पूछा जाएगा और एक ज़बरदस्त फ्रैक्टल मैं आपको दिखाऊंगा जिसके विचार से पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। लॉन्ग टर्म में 2024 की अगली हाल्विंग बहुत दूर है। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट से इस वीडियो को। शॉर्ट टर्म में अगर बात करें फोर आवरली टाइम फ्रेम पर तो बिटकोईन का प्राइस बिल्कुल अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट पिछले तीन हफ्तों से वही साइडवेज मूवमेंट कर रहा है। 200 वीक्स मूविंग एवरेज के जस्ट ऊपर बैठा हुआ है और फोर आवरली टाइम फ्रेम पर हमारा ऑरेंज बॉक्स जो है उसके इर्द गिर्द घूम रहा है। अगले हफ्ते मेरे विचार से थोड़ा सा निर्णायक दृष्टिकोण होगा। बिटकोईन का ऊंट जो है वो एक दिशा पर करवट लेगा, चाहे ऊपर की तरफ चाहे नीचे की तरफ। और आप जानते हैं क्यों? क्योंकि 9 या 10 तारीख के बीच में आपको इन्फ्लेशन का नंबर आना बाकी है, उसके हिसाब से मार्केट रिएक्ट करेगी, जिसके बारे में हम ये एक मिनट में बात करेंगे, आपको बताएंगे कि अगले हफ्ते जो है सूरत हाल कैसा होगा। पर फिलहाल क्योंकि 200 वीक्स मूविंग एवरेज इंटैक्ट है और 200 वीक्स मूविंग एवरेज के ऊपर हमने 6 हफ्ते उसके नीचे के बिताने के बाद पिछला हफ्ता उसके ऊपर बिताया है, अगले 12 घंटे बहुत निर्णायक हो जाते हैं। अगर आप ये वीडियो करीब करीब 5 बजे इंडिया टाइम में देख रहे हैं तो 5 बजे रात को इंडिया टाइम के हिसाब से वीक क्लोजिंग होगा और अगर हम इसके ऊपर रहते हैं तो अच्छा है, अगर नहीं रहते तो दुखों का पहाड़ जो है, जो हमारे ऊपर वैसे भी टूट रहा है 6 महीनों से, वो बरकरार रहेगा यहाँ पर। तो बात करेंगे अगर इस, इस पैटर्न की जिसके बारे में हमने आपको कल बताया था कि आपके लिए एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट की जा रही है। ये लगातार बार बार वन डे टाइम फ्रेम पर इस तरह का एक फ्रैक्टल प्ले हो रहा है, मिनी फ्रैक्टल जो बार बार एक ही चाल चल रहा है, नीचे वाली लाइन से टप्पा खाकर ऊपर वाली लाइन को जाता है, ऊपर वाली लाइन से रिजेक्ट होकर नीचे वाली लाइन की तरफ जाता है। तो यहाँ पर हम ट्रेड प्ले करेंगे। अभी उस ट्रेड का समय इतना सही से बनता नहीं दिखाई दे रहा है, मैं आपको बताता हूँ क्यों। उसका कारण ये है, ये ट्रेड, ये पैटर्न एक जैसा दिखने में ज़रूर बन रहा है, पर अगर आप देखें तो जो इसका आगे का कोण है वो संकुचित होता हुआ दिखाई दे रहा है, छोटा होता जा रहा है, उतना उसमें उसमें उतना गैप नहीं है। इस समय जो नीचे की सपोर्ट से रिजेक्शन मिला है, प्राइस उतना नीचे नहीं गया क्योंकि उसको एक तरह से 200 वीक्स, वीक्स मूविंग एवरेज बचा रही है और नीचे जाने से रोक रही है। और ये जो, ये जो मापदंड है, ये जो एक तरह से दायरा बन रहा है, ये एक तरह से नैरो होता जा रहा है। तो हमें अपनी स्ट्रैटेजी उसके हिसाब से थोड़ी सी ऑल्टर करनी पड़ेगी। हमें जल्दी नहीं करना, ट्रेड लेने के लिए ज़बरदस्ती नहीं करनी है। हमने एक और पैटर्न यहाँ पर बनाया वन डे टाइम फ्रेम पर, ये डिक्लाइनिंग लाइन का, जिससे रिजेक्शन मिल रही है। तो हमें दोनों को एक साथ लेकर चलना है और देखना है कि जब तक प्राइस इसके ऊपर नहीं चला जाता तब तक हमें यहाँ से लॉन्ग नहीं लेना है। ये जो हमने आपको कल पैटर्न दिखाया था, एक दो दिन से दिखा रहे हैं, उसके हिसाब से लॉन्ग लेना बनता है, पर ऊपर जो है, ऊपर का जो हेडरूम जिसको कहेंगे वो भी कम होता हुआ जा रहा है, तो इसलिए ये रिस्की ट्रेड बन जाता है, है ना। अब आप मेरी बात समझ गए और रिस्की इसलिए भी बन जाता है क्योंकि आज है संडे और अगर रात को कुछ भी अनहोनी होती है 200 वीक्स मूविंग एवरेज के साथ तो फिर उसका खामियाजा हमें अपने ट्रेड में नुकसान देकर भुगतना पड़ सकता है। तो हम उतना रिस्क नहीं लेंगे, हमारे पास पैसा गंवाने के लिए समय नहीं है, तो इसलिए हम इस, इस ट्रायंगल को इस तरह से एक तरह से क्लोज बना देते हैं और इसके ब्रेकआउट होने का टाइम वेट करते हैं कल सुबह तक का। अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हो जाता है इस लाइन से तो हम जरूर एक ट्रेड के बारे में आपको बताएंगे, और अगर रिजेक्ट होता है तो भी बताएंगे। अगला दोस्तों <clears throat> बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण फ्रैक्टल यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। बिटकोईन की तीसरी हाल्विंग चल रही है, जैसा आप जानते हैं 2020 में तीसरी हाल्विंग हुई थी और पहली दो हाल्विंग का जो एवरेज ट्रेंड है वो ऊपर एक तरह से आपको ब्लू में दिखाया गया है। ब्लू में आपको मिडल में एक लाइन भी दिखाई दे रही है और ऊपर जो है क्लाउड दिखाई दे रहा है। तो क्लाउड की ऊपर वाली रेंज मैक्सिमम रीच गई थी दो हाल्विंग्स में और नीचे वाली रेंज जो है मिनिमम गई थी। और ये ऑरेंज कलर में इंटरेस्टिंगली तीसरी हाल्विंग के बाद यानी 2020 से अब तक का ट्रेंड है। अगर आप देखेंगे तो पहली दो हाल्विंग के बाद बिटकोईन में छप्पर फाड़ गेन आया था। तीसरी हाल्विंग में उतना थोड़ा उतना ज्यादा तंदुरुस्त नहीं है, पर अगर आप पैटर्न देखें तो वही है। पहली, पहले एकदम से शूट किया उसने, उसके बाद अगर यहां से देखें पहला, पहली, पहली लेग बहुत ही तेजी से ऊपर उठती है ना, वो वैसा पैटर्न ऑलमोस्ट देखने को मिला, उतना एग्रेसिव नहीं बट देखने को मिला। और उसके बाद बिटकोईन ने थोड़ा सा सांस लिया था अपने शिखर पर जाने के बाद, और ऑलमोस्ट परसेंटेज वाइज हम उसके 1/3 हैं। अगर देखिए इस हाल्विंग के बाद उतनी, उतनी परसेंटेज ग्रोथ नहीं आई है, पीक जो है ना उतना परसेंटेज उछाल वाला नहीं आया था। उसके बाद प्राइस ने साइडवेज मूवमेंट किया, थोड़ा डिप लिया है ना, उसके बाद फिर से सेकंड पीक आया, जैसे कि हमें पहली दो हाल्विंग्स में भी देखने को मिला था। उसके बाद सेकंड पीक के बाद, सेकंड पीक के बाद प्राइस ने फिर से थोड़ा सा दम तोड़ना शुरू किया है और प्राइस जो है अपने बॉटम की तरफ अग्रसर होता है। ये एक बड़ा ही अजीब किस्म का एक पैटर्न का कॉमनैलिटी है। उस पैटर्न की बात करें तो अपने दोनों पीक्स लाने के बाद बिटकोईन ने काफी बड़ा डंप लिया, जैसे यहां पर लिया, और उस डंप में दोनों पीक्स के बाद के डंप में एक कॉमन चीज थी पिछली हाल्विंग में कि वो डंप जो है वो बहुत लंबे समय बाद आया था, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट इस स्तर, स्तर पर आया था। इस बार हमने डंप पहले ही ले लिया है ना। तो सवाल अब ये उठता है कि क्या बिटकोईन में एक और बड़ा डंप आना बाकी है, जैसे ये लास्ट डंप आया था फर्स्ट हाल्विंग और सेकंड हाल्विंग के बाद, या इसके बाद बिटकोईन ऊपर जाएगा? ये मैं भी नहीं जानता, आप भी नहीं जानते। हमें केवल सब्र रखना है और इतना विश्वास करना है कि जो डंप आएगा भी, अगर आज हम 24,000 पर हैं तो वो 17,500 वाला डंप भी होगा, हम उसके नीचे नहीं जाएंगे। यहाँ पर सभी एनालिस्ट, सभी विशेषज्ञ जो है गलत रहे हैं हर बार, पर हो सकता है हम इस बार भी गलत हों, पर क्योंकि हमने बिटकोईन जो है लॉन्ग टर्म के लिए लिया है, हमने बिटकोईन रिटायरमेंट के लिए लिया है, हमें थोड़ा सा संयम रखना पड़ेगा। ट्रेडर्स के लिए तो हम हर हफ्ते आपको पैसा बनाने के मौके देते हैं, और जैसे मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया, ये हफ्ता बहुत क्रिटिकल है क्योंकि आपको इन्फ्लेशन के नंबर आने वाले हैं। इन्फ्लेशन नंबर मैं आपको याद दिला दूं कि पिछले महीने में जब जुलाई 10 को घोषित हुए थे, जुलाई 13 को घोषित हुए थे, तो 9.1% आए थे। इस बार जुलाई के नंबर 10 अगस्त को घोषित किए जाएंगे, जो अगर 9% या 8.5% रहे तो मार्केट जो है वो परेशान हो जाएगी। <coughs> अगर वो ठीक ठाक रहे सात परसेंट छः परसेंट तो मार्केट उसको थम्स अप देगी। तो सारी निगाहें इस समय अगले तीन दिनों में आने वाले इन्फ्लेशन नंबर पर हैं। और मेरा आपसे आज का गिव अवे सवाल बहुत ही सिंपल है, आपके हिसाब से जो पहली दो हाल्विंग्स के बाद का जो रॉकेट पंप आया था, जो इससे भी ज़्यादा बड़े शिखर पर गया था, वो क्या अभी आना बाकी है, या आपके विचार से जो लास्ट स्टेज ऑफ हाल्विंग के बाद जो बड़े डंप आए थे बिटकॉइन में, वो बड़े डंप आएंगे? मुझे कमेंट करके बताइए और देखते हैं आगे का सूरत हाल कैसा होता है, आपके साथ लाते रहेंगे हम। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।